चलो देशभक्ति के गीत गाते हैं, गणतंत्र दिवस का ये पर्व मनाते हैं। सर उठा के कहता हूं मैं अभिमान से, चलो गणतंत्र दिवस मनाएं हम शान से। भारत माता सबसे प्यारी, सबसे ऊंची इसकी शान, गणतंत्र दिवस पर शीश झुकाकर हम करते इसका सम्मान। सभी धर्म अब एक हो जाएं, खुशी खुशी गणतंत्र मनाएं। भाईचारे का महत्व बताते रहेंगे हम, गणतंत्र ऐसे ही मनाते रहेंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में, मैं आपके साथ नेहा वर्मा। हर साल 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। इस दिन देश भर में बड़ी धूमधाम के साथ यह दिन मनाया जाता है। इसे पहली बार 26 जनवरी सन 1950 को मनाया गया था। इसके बाद से यह पर्व हर साल मनाया जाता है। देश भर में गणतंत्र दिवस उत्साह, उमंग और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इस मौके पर देश की राजधानी दिल्ली स्थित इंडिया गेट पर परेड आयोजित की जाती है। आइए इस मौके पर आपको बताते हैं कि गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है, इसका क्या मतलब है। गणतंत्र का अर्थ है जनता के लिए जनता द्वारा शासन। 26 जनवरी 1950 को हमारा देश गणतांत्रिक देश के रूप में सामने आया। इसी दिन भारत का संविधान भी लागू किया गया। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। इसी दिन सन 1950 को भारत सरकार अधिनियम एक्ट 1935 को हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। एक स्वतंत्र गणराज्य बनने और देश में कानून का राज स्थापित करने के लिए संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अपनाया गया और 26 जनवरी 1950 को इसे एक लोकतांत्रिक सरकार प्रणाली के साथ लागू किया गया था। 26 जनवरी को इसीलिए चुना गया था क्योंकि 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी ने भारत को पूर्ण स्वराज घोषित किया था। यह भारत के तीन राष्ट्रीय अवकाशों में से एक है। अन्य दो स्वतंत्रता दिवस और गांधी जयंती है। साल 1950 में 26 जनवरी के दिन ही हमारे संविधान में यह लागू हुआ था, जिसके चलते हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक स्वतंत्र गणराज्य बनने के लिए भारतीय संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान अपनाया गया था, लेकिन इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान को दो साल 11 महीने और 18 दिन में तैयार कर राष्ट्र को समर्पित किया था। हमारा संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान माना जाता है। इसे बनाने वाली संविधान सभा के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर थे। वहीं जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद इस सभा के प्रमुख सदस्य थे। साल उन्नीस सौ उनतीस को राष्ट्र को स्वतंत्र बनाने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। इसमें यह घोषणा हुई थी कि अगर 26 जनवरी 1930 तक अंग्रेज सरकार भारत को उपनिवेश का पद नहीं प्रदान करेगी तो भारत अपने को पूर्ण स्वतंत्र कर देगा, और ऐसा ही हुआ। अंग्रेज सरकार ने जब कुछ नहीं किया तब कांग्रेस ने भारत को पूर्ण स्वतंत्रता के निश्चय ही घोषणा की। हमारा संविधान देश के नागरिकों को लोकतांत्रिक तरीके से अपनी सरकार चुनने का अधिकार देता है। संविधान लागू होने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने वर्तमान संसद भवन के दरबार हॉल में राष्ट्रपति की शपथ ली थी और इसके बाद पांच मील लंबे परेड समारोह के बाद इरविन स्टेडियम में उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। 26 जनवरी 1950 को देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 21 तोपों की सलामी के साथ ध्वजारोहण कर भारत को पूर्ण गणतंत्र घोषित किया। यह ऐतिहासिक क्षणों में गिना जाने वाला समय था। इसके बाद से हर वर्ष इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है तथा इस दिन देश भर में राष्ट्रीय अवकाश रहता है। भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को की गई, जिसका गठन भारतीय नेताओं और ब्रिटिश कैबिनेट मिशन के बीच हुई बातचीत के परिणाम स्वरूप किया गया। इस सभा का उद्देश्य भारत को एक संविधान प्रदान करना था जो दीर्घ अवधि प्रायोजन पूरे करेगा। इसीलिए प्रस्तावित संविधान के विभिन्न पक्षों पर गहराई से अनुसंधान करने के लिए अनेक समितियों की नियुक्ति की गई। सिफारिशों पर चर्चा, वाद विवाद किया गया और भारतीय संविधान पर अंतिम रूप देने से पहले कई बार संशोधित किया गया तथा तीन वर्ष बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आधिकारिक रूप से अपनाया गया। जबकि भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को एक स्वतंत्र राष्ट्र बना। इसने स्वतंत्रता की सच्ची भावना का आनंद 26 जनवरी 1950 को उठाया, जब भारतीय संविधान प्रभावी हुआ। इस संविधान से भारत के नागरिकों को अपनी सरकार चुनकर स्वयं अपना शासन चलाने का अधिकार मिला।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने गवर्नमेंट हाउस के दरबार हाल में भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली और इसके बाद राष्ट्रपति का काफिला पाँच मील की दूरी पर स्थित इवन स्टेडियम पहुँचा, जहाँ उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। तब से ही इस ऐतिहासिक दिवस 26 जनवरी को पूरे देश में एक त्योहार की तरह और राष्ट्रीय भावना के साथ मनाया जाता है। इस दिन का अपना अलग महत्व है। जब भारतीय संविधान को अपनाया गया था, इस गणतंत्र दिवस पर महान भारतीय संविधान को पढ़कर देखें, जो उदार लोकतंत्र का परिचायक है, जो इसके भंडार में निहित है। आइए अब गर्वपूर्वक इसे जानें कि हमारे संविधान का आमुख क्या कहता है। आप जानते हैं कि उन्नीस सौ पचानवे अनुच्छेदों और आठ अनुसूचियों के साथ भारतीय संविधान दुनिया में सबसे बड़ा लिखित संविधान है। गणतंत्र दिवस बहुत ही भव्य होता है, लेकिन इस बार कोरोना महामारी के मद्देनजर यह छोटा रखा गया। रिपब्लिक डे परेड के लिए काफी दिनों से तैयारियाँ होती है। परेड में हिस्सा लेने वाले कई महीने पहले से ही इसकी तैयारियाँ करते हैं। परेड से पहले कई बार इसका पूर्व अभ्यास किया जाता है। रिपब्लिक डे परेड के जरिए दुनिया को भारत की ताकत, संस्कृति और अनेकता में एकता की झलक दिखाई जाती है। अब सवाल यह है कि राष्ट्रपति क्यों यह झंडा फहराते हैं? राष्ट्रपति देश के संवैधानिक प्रमुख हैं और प्रधानमंत्री राजनीतिक। भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था, जिस उपलक्ष्य में इस दिन गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इस दिन देश को अपने पहले राष्ट्रपति भी मिले थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसी दिन राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला था, इसीलिए 26 जनवरी को राष्ट्रपति ध्वज फहराते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति ने भारतीय गणतंत्र के जन्म के अवसर पर देश के नागरिकों का अपने विशेष संदेश में कहा, हमें स्वयं को आज के दिन एक शांतिपूर्ण किंतु एक ऐसे सपने को साकार करने के प्रति पुनः समर्पित करना चाहिए, जिसने हमारे राष्ट्रपिता और स्वतंत्रता संग्राम के अनेक नेताओं और सैनिकों को अपने देश में एक वर्गहीन, सहकारी, मुक्त और प्रसन्नचित समाज की स्थापना के सपने को साकार करने की प्रेरणा दी। हमें इस दिन यह याद रखना चाहिए कि आज का दिन आनंद मनाने की तुलना में समर्पण का दिन है। श्रमिकों और कामगारों, परिश्रमियों और विचारकों को पूरी तरह से स्वतंत्र, प्रसन्न और सांस्कृतिक बनाने के भव्य कार्य के प्रति समर्पण करने का दिन है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.